आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ हमें question given है find the smallest number which should be multiplied by 1575 so that the product becomes a perfect cube तो सबसे पहले हमें find out करना पड़ेगा 1575 का prime factorization अगर यह triplets होंगे तो यह perfect cube होगा otherwise हमें triplets form करना पड़ेगा तो सबसे पहले 3 से 3 से कितना times में जाएगा 5 25 times में 3 से 175 times में then 5 से 5 से चला जाएगा यह 35 times में फिर 5 से 7 times में then 7 से 1 time में that means 1575 equal to क्या आ जा रहा है हम लोगों के पास 3 का square into 5 का square into 7 और यह triplets नहीं है तो हमें find क्या करना है the required least number by which we should multiply 1575 so that it become a perfect cube तो इसको triplet बनाना पड़ेगा तो इसमें 3 से multiply करना पड़ेगा triplet बनाने के लिए इसमें 5 से multiply करना पड़ेगा और इसमें 7 के square से multiply करना पड़ेगा तो अगर हम लोग ओप्सें लेखें तो अगर हम लोग ओप्सें लेखें तो अप्सें 3 का square प्लासिक्स से टुएल से लेके नीट IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स 84444 पर